मेरा माइंड और मेरा हार्ट दोनों एक ही चीज़ बोल रहे होते हैं कि हाँ यार ये चीज़ करनी है, इसमें मज़ा भी है, इसमें पैसा भी मिल रहा है, स्टेबिलिटी भी है, सारी चीज़। Hello ladies and gentleman, I hope आप लोग सब बढ़िया होंगे एंड मैं भी एकदम ज़बरदस्त हूँ। आज इस Video को बनाने का मकसद सिर्फ और सिर्फ इतना है कि जैसे मैं आज से कुछ साल पहले बहुत ज़्यादा कंफ्यूज था, बहुत ज़्यादा डाउट्स में था और एक ऐसे डिलेमा में था कि whether I should switch my career और not, whether I should go towards left और राइट। तो वो मेरी अगर, अगर मुझे ये चीज़ें पता होती जो आज मैं बताने वाला हूँ विद एक्सपीरियंसेस, एग्जाम्पल्स के साथ अपनी लाइफ के, तो आप लोग मेरे को बहुत हेल्प होती। तो मैं आप लोग के साथ शेयर कर रहा हूँ। अगर आप लाइफ में कहीं पे स्टक हो ये सोच के कि यार मैं अभी ये चीज़ कर रहा हूँ, मैं अभी जॉब कर रहा हूँ, मैं अभी ये बिजनेस कर रहा हूँ, whether I should continue it और नॉट, तो उसका जवाब मैं आपको देने वाला हूँ। आप उसके बेसिस पे डिसाइड कर सकते हो कि एक लॉजिकल डिसीजन ले सकते हो कि whether you should quit और नॉट। पहली बात तो मैं कुछ एक चीज़ क्लियर कर दूँ कि ये जो मोटिवेशनल कोट्स हम लोग सुन के चल रहे होते हैं ना कि winner never quits and a quitter never wins, ठीक है, अच्छी बात है, लेकिन ये उस जगह पे अप्लाई नहीं करना जहाँ पे जो चीज़ आप कर रहे हो उसको लेके आपको वो अंदर से चीज़ नहीं आ रही। अंदर से चीज़ नहीं आ रही कहने का मतलब ये है कि आ, एक होती ना अंदर से कॉलिंग आती है एक काम को लेके या एक जॉब या एक, एक, एक बेसिक चीज़ को लेके, whether the result is there और नॉट, आपको अंदर से बार बार वो काम करने का मज़ा आता है, वो प्रोसेस में आपको मज़ा आता है। तो जहाँ पे वो चीज़ नहीं आ रही ना, वहाँ पे वो रूल अप्लाई करना इस सरासर बेवकूफ़ी जो कि मैंने अपनी लाइफ के अंदर करी है। मैं बताऊंगा आगे आने वाले टाइम में, ठीक है। और एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर देता हूँ, there is a difference between quitting and switching, ठीक है। quit करने का मतलब कि भाई मैंने ये काम छोड़ दिया, मैंने या फिर ये जॉब छोड़ दिया, मैं कुछ नहीं करने वाला, मेरे बस की कुछ भी नहीं है, मैं कर ही नहीं सकता मेहनत। स्विचिंग कि यार ये वाली चीज़ शायद मेरे लिए नहीं है, I want to try something different, this is called switching. So अगर इस Video के अंदर मैं आपको ये बताने वाला हूं कि quit नहीं, स्विच आपको करना चाहिए या नहीं, तो this would be a better term. So without wasting any time, let's start this video. The five signs that tells you that you should consider switching is number one, you are bored with the process, irrespective of results are there or not. आप बोर हो चुके हो, आपको जो काम का प्रोसेस है, जॉब का, बिजनेस का या जिस भी चीज़ का भी आप हैं, उसमें आपको मज़ा नहीं आ रहा, चाहे रिजल्ट है चाहे नहीं है। And this is a very big problem. मेरे साथ क्या था, चलो मैं एग्जाम्पल बताता हूँ। I was doing networking, मैंने कई सारी वीडियोज़ में बताया, राइट। एंड, uh, मैं टू बी ऑनेस्ट, मैं एक अच्छा खासा मेहनती इंसान था। उस बिजनेस के अंदर मैं कई बार आलस करता था। There was, मेरे सीनियर का कई बार कॉल आता था and I never use to, मतलब कई बार ऐसा होता था कि मैं घर से बाहर नहीं निकल रहा, मैं काम नहीं कर रहा, मैं घर में बैठा हूँ और मन नहीं कर रहा अंदर से काम करने का। एंड, uh, मेरे सीनियर्स ने ट्रेनिंग्स में बोलना शुरू कर दिया कि भाई जो घर से बाहर नहीं निकल रहा वो मेहनती नहीं है। एंड मेरे माइंड में एक थॉट प्रोसेस बनने लग गया, शायद मैं मेहनती हूँ ही नहीं, मेरे रिजल्ट्स नहीं आ रहा, मैं तो कामचोर हूँ शायद। That was totally wrong.
मैं रिजल्ट्स इसलिए नहीं जनरेट कर पा रहा था, मैं उस बिजनेस में सक्सेसफुल नहीं हो पाया। और ऐसा नहीं कि वो बिजनेस खराब है, काफ़ी there are people who are making lakhs of rupees, ठीक है, करोड़ भी कमा रहे हैं, लेकिन वो बिजनेस शायद मेरे लिए नहीं था। और इस चीज़ को समझने में मुझे ढाई तीन साल लग गया, ठीक है। मैं उस चीज़ को लेके समझ नहीं पाया, तो मैं एक्चुअल में प्रोसेस को एंजॉय नहीं कर रहा था। मैंने किया कुछ टाइम तक, उसके कुछ टाइम के बाद जब मुझे रिजल्ट्स भी आ रहे थे, मेरी सेल्स भी हो रही थी, मेरा चेक भी बन रहा था, मैं तब भी बोर हो चुका था। तो उस टाइम मुझे समझ जाना चाहिए था कि शायद यार एक घंटी है, मुझे कंसिडर करना चाहिए स्विच करने का। पहला साइन नंबर टू, आपको अंदर से वो कॉलिंग नहीं आती काम करने की। मतलब आपको पता है कि ठीक है काम करना इंपॉर्टेंट है, ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, वो चीज़ इंपॉर्टेंट है, लेकिन जब आप सुबह उठते हैं तो आपको अंदर से मन नहीं करता कि यार यार ये चीज़ करनी है, ये चीज़ में मज़ा आएगा, या फिर वो आपको अंदर से काम करने का मन नहीं करता और आप बचने की कोशिश करते हो। आप जैसे मेरे साथ कैसे होता था कि मैं फॉर एग्जांपल मैं जब काम के लिए निकलता था ना, तो मेरी कोशिश ये होती थी, मेरे माइंड में कभी कभार ये थॉट भी चलता था कि काश यार मीटिंग कैंसिल हो जाए, मुझे नहीं जाना पड़े। And that is a very big sign. यार आपका बिजनेस ग्रो करने की अपॉर्चुनिटी आपको मिली है और वहाँ पर आपका माइंड कह रहा है काश कैंसिल हो जाए। So this is a very big sign that आप शायद उस बिजनेस की तरफ या फिर आप शायद उस जॉब की तरफ अट्रैक्टेड नहीं हो। It is a very big sign. Sign number three, आपको आपके आइडियाज़ को रिस्पेक्ट नहीं मिल रही है, वो वाली जो शायद वो डिजर्व करती है, और आपकी आवाज़ को सुना नहीं जा रहा, एड्रेस नहीं किया जा रहा। वो जॉब में भी हो सकता है, हो सकता है वहाँ पे आपकी बात को सुना नहीं चाह रहा कि आपको हाइक मिलनी चाहिए जो भी है, या फिर आपके आइडियाज़ को इतनी रिस्पेक्ट नहीं मिलती जॉब के अंदर या जो भी है, ठीक है। सो it happened, मैंने अपने काफ़ी सारे आइडियाज़ पुट करे, सामने रखे, काफ़ी सारी चीज़ें मैंने बोली, बट वो चीज़ सुनी नहीं जा रही थी। सो, मेरे को उस टाइम पे थोड़ा सा अंदाज़ा लग गया था कि शायद यार जहाँ पे आपकी सुनी नहीं जा रही, आपकी वो रिस्पेक्ट नहीं हो रही जो शायद होनी चाहिए थी। So this is the time that you should consider moving on. Sign number four, यार आप वहाँ पे एक स्टेबिलिटी ग्रोथ देख नहीं पा रहे, या फिर स्टेबिलिटी ठीक है स्टार्टअप्स में भी नहीं होती कई बारी, बट वो जो स्टेबिलिटी इंस्टेबिलिटी जो आपको दिख रही है फ्यूचर के अंदर, वो चीज़ को आप अफोर्ड नहीं कर सकते। रिस्क लेने में और कैलकुलेटेड रिस्क लेने में फ़र्क होता है, ठीक है। देर आर टाइम्स जब आप यंग होते हो, आपको लगता है कि ठीक है यार मैं रिस्क ले सकता हूँ, तो आप लेते हो, लेकिन मेनी टाइम्स जब वो अनसर्टेनिटी बहुत ज़्यादा होती है और आपको लगता है कि यार ये मैं लूज़ कर सकता हूँ काफ़ी सारी चीज़ें और बहुत क्रूशल टाइम है, तो वहाँ पर मुझे ऐसा लगता है कि आपको एक सही डिसीजन लेने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। बिकॉज मैनी टाइम्स कई बारी आ, कुछ ऐसे डिसीजंस लेना आपको प्लस में क्या नेगेटिव में लेके जा सकता है बहुत ज़्यादा। सो रिस्क लो बट कैलकुलेटेड रिस्क लो, जहाँ पे आप ये सोच के चलो कि यार वर्स्ट के सिनेरियो में अगर ये चीज़ हो जाती है तो मैं हाँ झेल जाऊँगा उस चीज़ को। So make sure of that thing. Sign number five, यार वो ये है कि कहीं ऐसा तो नहीं है वो जॉब, वो इंटर्नशिप, वो बिजनेस, वो फ्रीलांसिंग, वो जो भी है, वो करने के लिए आप अपने आप से लड़ते रहते हो। आपका माइंड या फिर आपका हार्ट कुछ बोलता है, आपका माइंड कुछ और बोलता है कि नहीं यार तुझे नहीं करना चाहिए, आपका माइंड बार बार वो अंदर से लड़ाई चलती जा रही है।
The reason why my business is going toward success is because मैं कभी अपने आप से लड़ नहीं रहा होता। मेरा माइंड और मेरा हार्ट दोनों एक ही चीज़ बोल रहे होते हैं कि हाँ यार ये चीज़ करनी है, इसमें मज़ा भी है, इसमें पैसा भी मिल रहा है, स्टेबिलिटी भी है, सारी चीज़ें हैं, फ्यूचर भी, ग्रोथ भी है, सब चीज़ें हैं। But when I was doing some other business, वहाँ पे मैं कहीं ना कहीं हमेशा अपने माइंड से लड़ता ही रहता था कि नहीं यार मेरे को करना है, करना है, करना है, और माइंड या हार्ट कुछ और चीज़ बोल रहा है, और किसी और के दबाव या किसी और के प्रेशर में आके या फिर किसी और की बातों से बार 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 इन्फ्लुएंस होके, बार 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 इन्फ्लुएंस होके वो चीज़ मैं कर रहा था। याद रखना कि जैसे कि एक इलेक्ट्रॉन होता है, राइट, इलेक्ट्रॉन होता है, वो एक एक्साइटेड स्टेट के अंदर चला जाता है जब एनर्जी देते हैं, ठीक है, और लेकिन वो उसकी स्टेबल स्टेट नहीं होती। जब उसको एक एनर्जी दी हटाई जाती है तो वो अपनी नॉर्मल स्टेट में आ जाता है जहाँ पे वो सबसे ज़्यादा स्टेबल होता है। तो इसी तरीके से अगर आप कोई भी डिसीजन ले रहे हैं तो किसी के इन्फ्लुएंस में आके बिल्कुल मत लें, whether you should continue और not, whether you should switch और नॉट, जो भी है, तो ये ध्यान जरूर रखना। बिकॉज मैं आपको कुछ स्टोरीज भी ऐसे बता दूंगा। देयर आर पीपल लाइक, जब मैं अपने नेटवर्किंग करता था तो उस टाइम पे हमारी कंपनी का कुछ बंद होने का सीन कुछ हो गया था और वहाँ पर काफ़ी सारे लोग छोड़ के जाने लग गए थे। So there were a few people who left the company. लोगों ने उनको ट्रेटर बोला, क्विटर बोला और पता नहीं क्या क्या बोला। But you know what, after five to eight months के अंदर अंदर ना, पीरियड के अंदर, जितने लोग वो ट्रेटर और वो सारी चीज़ें बोल रहे थे वो जाके उन्हीं की टीम के अंदर ज्वाइन कर लिया। और जो लोग पहले quit करके गए थे, स्विच करके गए थे, वो लोग आज की डेट में पाँच, सात, आठ, दस लाख महीने का अर्न कर रहे हैं। So it is all about taking the right decision at the right time. You should know कि यार मेरे को किस सही समय पे कहाँ से निकलना है, तभी सही समय पे सही जगह पे पहुंचोगे। मैं कहीं ना कहीं थोड़े से लेट, बट कहीं ना कहीं एक सही समय पे वहाँ से कहीं से निकला तो इस बिजनेस के अंदर घुसा। सो, कहीं पहुँचने के लिए कहीं से निकलना बहुत ज़रूरी है। तो ये कुछ ऐसे पांच साइंस थे, पांच रीजंस थे जिसकी वजह से शायद कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है काश मुझे ये चीज़ की रियलाइजेशन पहले होती तो मैं काफ़ी ज़्यादा न्यू सही डिसीजंस बहुत जल्दी ले पाता। याद रखना कि एक सही डिसीजन लेट लिया हुआ भी गलत हो जाता है कई बारी। सो, कोई भी अगर ऐसी चीज़ से फेस कर रहे हैं, पांचों के पांचों साइंस अगर आपको दिख रहे हैं और बहुत स्ट्रांग है और आप हमेशा इस चीज़ को लेके डाउट और डिलेमा में रहते हो, तो it is a time to move on मेरे भाई और मेरी बहन। सो इन केस और, और, और ये भी एक चीज़ मैं बता देता हूँ कि अगर आपको देखो यार छः महीने से ऊपर, एक साल से ऊपर नहीं हुआ ना किसी बिजनेस या किसी जॉब या फिर किसी और चीज़ के अंदर और आपने उस चीज़ को ढंग से समझा नहीं है, तो quit करने का या स्विच करने का डिसीजन मत लेना, बिकॉज बहुत कम टाइम के अंदर आप चीज़ों को जज नहीं कर सकते। You have to give some particular time उसको समझने जानने के लिए, और वो अगर फीलिंग बहुत लंबे टाइम तक कंसिस्टेंट रहती है, ठीक है, और वो चीज़ होती है कि नहीं यार आप अपने आप से फाइट कर रहे हो, तो then is it is the right time to to quit, to to switch, ठीक है। That's all for today's video guys. I hope you liked it, I hope you enjoyed it and I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि किस टाइम पे क्या डिसीजन लेने की जरूरत है। इनके बेसिस पे आप डिसीजन ले सकते हो। That's all for today's video. Thank you for watching and stay blessed.